चाहते हैं कि मनिपूर पे चर्चा हूँ, महिलों मनिपूर पे चर्चा करने के लिए बार बार पारलमेंट्री अफेर्ज मंत्री ने गुहार लगाई, बार बार देश के ग्रह मंत्री ने कहा, हमारे श्रद्दे राजनार जी ने भी कहा, कि आप मनिपूर पे सदन पर चर्चा कीजिए, हम चर्चा के लिए तयार हैं, भागे ये, हम ने, भागे ये और हम ने, और भागने के पीछे कारण क्या, क्यूंकि ग्रह मंत्री जब बोलने लगेंगे, पड़ते जब खुलने लगेंगी, तब ये मौन साध लेंगे, मौन मुद्रा का उलेक हुआ था, मौन थे ये लोग कई चीजों पर और आज भी हैं, अध्यक्स मौदे मेरे हाथ में, के पीएम जी की एक रिपोर्ट है, जो इनके कारेकाल से संबन्दित है, जो कहता है कि करप्शन की बज़े से यूपिय की कारेकाल में हमारे देश की जीडिपी की ग्रोथ को 9% का नेगिटिव इंपैक्ट होगा, ये अंतरराश्च्री एजेंसी बोल रही थी, लेकिन ये चुप थे, आज भी चुप हैं, जो लोग जीरो लॉस थेयरी सिखाते थे, आज उसी कांग्रेस के एक नेता को कोईला घोटाले के लिए सजा हुई है, और वो चुप है, लेकिन चुप, और बहुत सारी चीजों मे रहे महदे, दो हजार पांच छे में, यूपिये की सरकार को, ये ग्यात हो गया था, के कुले में शौच करने की वजह से महिलाओं का बलातकार हो रहा है, दो हजार पांच छे में इनको पता था, ये सरकारी सर्वे में ग्यात हुआ है, लेकिन ये चुप थे, दो हजार दस म वाइड बैंक की रिपोर्ट ने कहा इनकी तब सरकार थी कि स्वच्छता ना होने की वजए से देश की GDP पर 6.4 का नेगिटिव इंपाक्ट है ये चुप रहे महिला का बलातकार खुले में शौच में हो रहा था इनको पता था ये चुप रहे 2014 तक देश में केवल 39% आबादी को इन्होंने टॉयलेट की व्यवस्था सुनिश्चित करके दी 2019 तक 100% कवरेज हुआ 110 मिलियन टॉयलेट ये हस्ते इस पर अधर जी शायद इनको पता नहीं है कि एक महिला के लिए दिन की शुरुआत में शौच के लिए बाहर जाना या सूर्यास्त का इंतजार करना शौच के लिए बाहर जाना और वहां उसका सारीरिक शोचन होना बलातकार होना ये कितनी बड़ी सामाजिक और क्रिमिनल चुनोती है इस बात से इनको कोई सरोकार नहीं इसलिए उपहास का विशे बनाते हैं आज मुझे ये कहते हुए शंद्रबिंदगी है कि मैं यहाँ पर कह रही हूँ कि खुले में शौच करने वक्त औरत का बलाकार होता है ये उपहास उड़ा रहे हैं और महिला उपहास उड़ा रहे हैं शायद यही लक्षन है कॉंग्रेस मित अलाइंस के कि औरत का बलाकार हो तो यह हसे भारत मा की हत्या की बात हो तो यह यहाँ पर तालियां पीटे ये कॉंग्रेस का लक्षन है